Reaction ये E2 है कि E1? पहले इसके बारे में बात कर रहे हैं। E2 है कि E1? बोलो। अच्छा, अगर E2 है, क्यों E2 है? क्योंकि बेस कैसा है? बढ़िया बेस है। तो इसका मतलब बेस का अटैक करना इस हाइड्रोजन पे या इस हाइड्रोजन पे बेस अटैक करना और Cl का निकलना दोनों साथ साथ होगा, हाँ क्या ना? भैया E2 में क्या होता है? इस बॉन्ड का टूटना, ये दोनों जो बॉन्ड टूटेगा, ये वाला और ये वाला साथ साथ टूटेगा, बोलो। या अगर ये और ये टूट रहा है तो साथ साथ होगा। इसका मतलब ये है कि ये बेस इस हाइड्रोजन को अगर जल्दी खींचा तो इसके टूटने का चांस ज्यादा होगा, और अगर बेस यहां पे जल्दी अटैक करेगा तो इसके टूटने का चांस ज्यादा होगा। मेरी बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूं? मैं फिर से बोल रहा हूं, सुनना, मैं स्पीड घटा रहा हूं अपनी। अगर ये बेस इस हाइड्रोजन के साथ इंटरेक्ट जल्दी किया तो ये वाला हटेगा, लेकिन अगर ये इसके साथ इंटरेक्ट किया तो ये वाला हटेगा। बीटा एलिमिनेशन। इसके साथ इंटरेक्ट करेगा कि इसके साथ, ये किस बात पे डिपेंड करेगा? कौन सा हाइड्रोजन ज्यादा एसिडिक है? बोलो। अरे बेस किसके साथ इंटरेक्ट करेगा जल्दी? जो हाइड्रोजन ज्यादा एसिडिक है। और ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन कौन होगा? या तो जिसपे प्लस चार्ज ज्यादा है या जिसके हटने से माइनस चार्ज स्टेबल बन रहा हो। Acidity depends upon two factor. First in positive charge intensity on hydrogen and second is stability of conjugate base. बोलो हाँ के ना? बच्चों अगर यहां से हटेगा H plus तो यहां कौन चार्ज आएगा, और ये हटेगा तो यहां कौन चार्ज आएगा? माइनस कहां का ज्यादा स्टेबल होगा, यहां का कि यहां का? बोलो। माइनस यहां वाला वन डिग्री स्टेबल होगा कि टू डिग्री? इसका मतलब इसके इंटरेक्ट करने का चांस ज्यादा। समझे कि नहीं समझे? एक बार फिर से सुन लीजिए। बेस का अटैक करना हाइड्रोजन पे और दूसरे बॉन्ड का टूटना साथ साथ होना है, तो बेस तो इन दोनों हाइड्रोजन में वहीं अटैक करेगा जहां जिस हाइड्रोजन की एसिडिटी ज्यादा हो। तो ज्यादा ये वाला है कि ये वाला कैसे पता चलता है?
ई एच प्लस भागेगा, यहाँ कौन चार्ज आएगा? ई एच भागेगा, यहाँ कौन चार्ज आएगा? कौन ज्यादा स्टेबल है? वन डिग्री की टू डिग्री एनायन, तो यानी इसके साथ इंटरेक्ट करने का चांस ज्यादा, तो इसके भागने का चांस ज्यादा, तो प्रोडक्ट ऐसा बनेगा, ये वाला बनेगा, ये वाला नहीं बनेगा। पहला। दूसरा लॉजिक, ये टू डिग्री हैलाइड, ये वन डिग्री हैलाइड, ये वाला कैसा हैलाइड और ये वाला कैसा, तो एलिमिनेशन में पहले कौन हटता है? एलिमिनेशन में पहले कौन हटता है? थ्री डिग्री पहले हटता है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। सही है? ई वन हो तब भी यही ऑर्डर है, ई टू है तब भी यही ऑर्डर है। तुम्हारे मन में फिर एक सवाल आएगा, ऐसा क्यों आएगा ना तुम्हारे मन में सवाल कि टू डिग्री वाला पहले क्यों हटेगा, वन डिग्री वाला बाद में क्यों हटेगा? मैंने आपको क्या कहा था, ई टू किस पे डिपेंड करता है? ई टू किस पे डिपेंड करता है? स्टेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट पे। बोलो ना हाँ के ना? अब बोलेगा भी नहीं लोग। देखो ये थ्री डिग्री लिए हैलाइड, कैसा हैलाइड लिए? थ्री डिग्री, ये ले रहे हैं टू डिग्री, ये ले रहे हैं वन डिग्री। बच्चों जब ये हटेगा तो प्रोडक्ट ऐसा बनेगा, बोलो, और ये हटेगा तो प्रोडक्ट ऐसा बनेगा, और ये हटेगा तो प्रोडक्ट ऐसा बनेगा। कौन ज्यादा स्टेबल है? किसका प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है? थ्री डिग्री वाले का कि टू डिग्री वाले का कि वन डिग्री वाले का? नहीं पता चल रहा है इसकी स्टेबिलिटी। इसमें अल्फा एच कै गो है? इसमें अल्फा एच, इसमें अल्फा एच। तो मैंने क्या कहा था, ई टू किस पे डिपेंड करता है? Ease of E two depends upon किस पे? स्टेबिलिटी ऑफ प्रोडक्ट। बोले कि नहीं बोले? बोलो ना। तो थ्री डिग्री का प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है कि टू डिग्री का कि वन डिग्री का? बोलो। तो यानी थ्री डिग्री के ई टू होने का चांस, टू डिग्री के होने का चांस, वन डिग्री के होने का चांस और कम। सही है? तो बेटा ये टू डिग्री है और ये वन डिग्री है, कौन भागेगा पहले? तो यही वाला भागेगा, ये वाला भागेगा क्या? तो प्रोडक्ट ऐसा ही बनेगा, ऐसा बनना, ऐसा बनेगा क्या? क्या ये बात समझ में आई? हाँ के ना? दूसरा बात, एक बात और कुछ लोग बोलते हैं, अगर यहाँ पे बेस आएगा, बोलो बेस ही ना आएगा हाइड्रोजन हटाने, तो यहाँ बेस को कै गो हाइड्रोजन है मिल रहा है, थ्री डिग्री वाले में कै गो हाइड्रोजन मिल रहा है, इसके बगल वाले पे, इसके बगल में यहाँ भी हाइड्रोजन, यहाँ भी, यहाँ भी, कै गो हाइड्रोजन है इसका, बोलो यहाँ पे कै गो, इसके बगल में, इसके बगल में कै गो, तो बताओ यहाँ एसिड बेस रिएक्शन होने का चांस यहाँ, यहाँ, तो इसीलिए ई टू जल्दी किसका होता है, थ्री डिग्री का, फिर टू डिग्री का, सबसे स्लो किसका होगा, वन डिग्री का। ई वन पहले किसका होता है भैया, ई वन तो कार्बोकेटायन है ना, ई वन में क्या है, कार्बोकेटायन किसका स्टेबल है, थ्री डिग्री का, फिर, फिर तो ई वन हो या ई टू हो, पहले कौन, कौन जाता है, थ्री डिग्री, फिर कौन, फिर कौन, गॉट इट और नॉट इट, बोलो समझ में आया? तो इसीलिए इसमें पहले कौन वाला हटेगा, ये बीच वाला कि किनारे वाला, because this one is two degree and this one is, सही है। इसमें बताओ, इसमें मेरे सवालों का जवाब दो, दो ना। सवाल उठता है अगर ये वाला हटे तो प्रोडक्ट ये वाला, बोलो ना, और अगर या, मतलब यहां से हट रहा है तो प्रोडक्ट डबल बॉन्ड इधर, लेकिन अगर इधर में हट रहा है कोई तो डबल बॉन्ड इधर बनेगा, हाँ क्या ना? ऐसा ये दोनों प्रोडक्ट एक जैसा है कि अलग-अलग है? क्या सोचेंगे आप, कौन बनना चाहिए, कौन वाला बनना चाहिए, राइट वाला हटना चाहिए कि लेफ्ट वाला हटना चाहिए, कौन हटना चाहिए? देखिए तो इसकी स्टेबिलिटी और इसकी स्टेबिलिटी, इसकी स्टेबिलिटी किस वजह से होगी, किस इफेक्ट से ये स्टेबल होगा? भैया इस पाई के बगल वाले पे ये हाइड्रोजन है, हाँ के ना? अरे ड्यूटेरियम है तो एच इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन देगा, हाँ के ना? और यहाँ एच इफेक्ट से देगा हाइड्रोजन, एच इफेक्ट किसका ज्यादा? अगर ये जल्दी इलेक्ट्रॉन दे देगा तो इसका स्टेबिलिटी, इसका स्टेबिलिटी, तो कौन बनना चाहेगा? ये वाला बनना चाहेगा, पहली बात। दूसरी बात बताओ, ये पहली बात के हिसाब से ऐसा हो रहा है कि ये वाला बनना चाहिए। दूसरी बात, आपने पढ़ा है इसका बॉन्ड और इसका बॉन्ड, तो इसके साथ टूटेगा कौन बॉन्ड? बड़ा बॉन्ड टूटना चाहेगा कि छोटा बॉन्ड? तो अगर बड़ा बॉन्ड टूटेगा तो प्रोडक्ट ये, अगर स्टेबिलिटी के हिसाब से देखें तो ये, अगर बॉन्ड टूटने के चांस से देखें तो ये। अब बताओ कौन, क्या तकलीफ है, समझ में आ रहा है? ये सवाल क्यों दिया गया है समझ में आ रहा है? ताकि आपके कॉन्सेप्ट में क्या हो, धार आए धार। सही है, एटीएम देखिए और एकदम लाल टपकाने लगे। कॉन्सेप्ट बताइए ना आप। अब दिमाग का जब बत्ती है वो भुकभुका रहा होगा। बताओ, एक तरफ है अगर स्टेबिलिटी के हिसाब से सोचें तो ये, और बॉन्ड टूटने के हिसाब से सोचें तो ये। तो बताओ सबसे पहला बात, ये जो बेस है, बेस, अरे बेस अटैक कर रहा है ना, तो बेस तो मान लो यहाँ अटैक किया, बेस यहाँ अटैक किया, तो बेस किस पे अटैक करना चाहेगा? जिस हाइड्रोजन को खींचना आसान है, हाँ कहना बोलो। तो इसलिए हमको लगता है कि ये वाला टूट जाएगा और यही वाला बन जाएगा, ये वाला नहीं बनेगा। पहले टूटेगा, आसानी से ये बॉन्ड टूट रहा है, तब ना ये प्रोडक्ट बनेगा। आई वाला बनेगा कब? जब ये बॉन्ड टूटेगा तब ना ये वाला बनेगा। आई तोड़ने के लिए तैयार नहीं है, कारण बेस को पता है कि वाला बॉन्ड मजबूत है, वहां हम तोड़ तो ये जाएगा यहाँ, भले स्टेबल बने चाहे नहीं बने। तो ये जब तोड़ने ही नहीं पहुंचेगा तो बनेगा स्टेबल प्रोडक्ट। तो यहाँ कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, किसके हटने से? हाइड्रोजन हटेगा जल्दी के ड्यूटेरियम। समझ में आया? हाँ के ना। अगला सवाल, अगला सवाल, इसके बाद कोई और आगे पूछा नहीं कि सर इसके आगे ये नहीं हटेगा। अल्कोहलिक केओएच कैसा लिया गया है? तुम में से कोई पूछा नहीं कि सर इसके आगे ये नहीं हटेगा क्या? तो नहीं पूछा तो हम बताएंगे भी नहीं। ये वाला सवाल बताओ, इसके साथ ये वाला हटेगा कि ये वाला हटेगा? कौन वाला हटेगा? ऊपर वाला बनेगा कि नीचे वाला बनेगा? क्योंकि इसकी स्टेबिलिटी यही सोचे ना। तो एलिमिनेशन में कौन सा प्रोडक्ट बनता है इसके लिए नियम दिया गया है। दो नियम है, सेटजेफ रूल और एंटी सेटजेफ रूल। अभी हम लोगों ने उस रूल के बारे में पढ़ा नहीं है, अब उसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें बताइए कौन वाला हटेगा?
यहां है क्लोरीन, यहां का अगर हाइड्रोजन हट जाए तो यहां डबल बॉन्ड बनेगा, बोलो, और यहां क्या रह जाएगा, और यहां रह गया क्या, डी और एच। अगर यहां वाला क्लोरीन और यहां का हाइड्रोजन हटता, मान लो ये वाला चाहे ये वाला, बेसिकली यही वाला हटेगा, ये नहीं हटेगा। तुम्हारे मन में सवाल आएगा काहे यही वाला हटेगा, हाइड्रोजन काहे रहेगा, ये सब सवाल का जवाब दे रहे हैं, सब्र करो। इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है, बोलो? अरे स्टेबिलिटी कैसे पता चलती है मेरे भाई? अल्फा एच, इस पाई का नहीं है अल्फा एच दिख रहा है, बोलो ना जी। इस पाई में यहां भी अल्फा एच तो कै गो हो गया, तीन दो और दो सात, इसमें कै गो अल्फा यहाँ पे कै गो, एक, और यहाँ कै गो दो, दो एक तीन, तो यही वाला ना बनेगा। कारण, कारण कोई दिक्कत? लिखो यहां तक। तुम्हारे मन में आ रहा होगा पहला सवाल, पहला में ये दोनों क्लोरीन कैसा है, टू डिग्री है, किसी को हटाएं कोई फर्क पड़ता है क्या? हाइड्रोजन इधर का हटाएं चाहे इधर का हटाएं फर्क पड़ता है क्या? बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां लिख लो ऊपर में, ease of E two, ease of E two किसका जल्दी होता है? थ्री डिग्री आर एक्स का, किसके तुलना में? टू डिग्री का जल्दी होता है, किसके तुलना में? समझे ना समझे? ईज ऑफ ई टू का भी यही होता है या ई वन का भी ऑर्डर यही होता है, सही है ना? अगला सुनिएगा बच्चों, बेटा अगला एलिमिनेशन है एंटी एलिमिनेशन। कौन सा elimination? Anti elimination and syn elimination. सुनना देखना, अगला एक और खास बात है एंटी और सिन। एंटी तब बोलते हैं जब ग्रुप अपोजिट साइड से हट रहा हो, और सिन तब बोलते हैं जब सेम साइड से हट रहा हो। सुनना, जैसे ये है, यहां सीएल है और एच यहां भी है और एच यहां भी है, है अगर ये और ये हट रहा है तो क्या हो जाएगा? ये दोनों हट रहा है, और अगर मान लो डबल बॉन्ड ऐसा तो बनेगा ही, और अगर ये और ये हट रहा है तो ये वाला कैसा होगा? प्रोडक्ट में कोई फर्क होगा क्या? डबल बॉन्ड तो यहीं पे बनेगा, लेकिन ऊपर वाला दोनों हट रहा है, दोनों एक ही तरफ है, तो इसके वजह से क्या बोलेंगे, कौन सा एलिमिनेशन? और ये अपोजिट साइड से हट रहा है तो इसको क्या बोलेंगे? सही है। तो सिन और एंटी में एंटी के होने का चांस ज्यादा होता है। सिन और एंटी में किसका चांस ज्यादा होता है? तुम्हारे मन में सवाल आएगा ऐसा क्यों है, आएगा ना सवाल, ऐसा क्यों है? इसके कई सारे जवाब हैं, मैं एक जवाब दे देता हूं, सुनना। खैर पहले तो ये लिखेंगे सिन किसको बोलते हैं? रिमूवल ऑफ, बोलो ना, removal of group from same side. अगर एक ही साइड से हटे तो होता है कौन सा एलिमिनेशन? सिन। और इसके होने का चांस बहुत कम, बहुत कम, बहुत कम। सिन बहुत कम जगह पे होता है, और जहां जहां सिन होता है वो सब एक्सेप्शन है। इसीलिए हमारे सिलेबस में जब भी एलिमिनेशन कराना है तो कैसा कराना है? एंटी ही कराना है। कैसा कराना है? अभी कुछ देर पहले मैंने कहा था, कैमरे में रिकॉर्ड है कि इसके साथ यही वाला हटेगा, ये वाला नहीं हटेगा, क्योंकि ये दोनों कैसा हो जाएगा और ये वाला कैसा हो जाएगा। तो होता है कौन वाला एलिमिनेशन? एंटी ही होता है, सिन के बारे में नहीं सोचने का। सही है। एंटी क्यों होता है बात करते हैं, सुनिएगा। तो एंटी में पहले ये लिख देते हैं रिमूवल ऑफ, बोलो बोलो, removal of group from opposite side. एक बार में आपको ये बात समझ में आ जाएगी, मैं ऐसी उम्मीद रखता हूं। सुनिएगा, देखिएगा, पहले जवाब सुनिएगा, बहुत सारे जवाब हैं इसके, मैं एक जवाब दे रहा हूं, मैं एक वैसा जवाब दे रहा हूं जो आसान है। मैं उस जवाब में नहीं जाना चाहता जो मैं आपको समझा ना पाऊं। सुनिएगा बच्चों, बेटा यहां पे हैलोजन है और इसके हाइड्रोजन मैंने इधर और इधर रखे, सही है। प्रोडक्ट ऐसा, चाहे सिन वाला हटे चाहे एंटी वाला हटे। यहां ट्रांजिशन स्टेट दिखा रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं? तो ये जिसका भी ट्रांजिशन स्टेट होगा उसका एक्टिवेशन एनर्जी, और ये जिसका ट्रांजिशन होगा उसका एक्टिवेशन एनर्जी।
सही है? तो अगर हम ये साबित कर दें कि ये ट्रांजिशन स्टेट एंटी का है तो आप बोल सकते हैं कि इसका एक्टिवेशन एनर्जी कम है, तो इसके होने का चांस। और अगर हम ये साबित कर दें कि इसका ये सिन वाला है तो इसका ट्रांजिशन स्टेट का एनर्जी, एक्टिवेशन एनर्जी तो होने का चांस, अगर हम ये साबित कर दें तो ये बात साबित हो जाएगा ना। सुनना अब, तो ये वाला हम दिखा रहे हैं, ये सिन वाला है ऊपर वाला, और ये नीचे वाला जो है ये किसका वाला है? नहीं, साबित कर रहे हैं, सुनिएगा। आपको पता है बच्चों, ये हमने ग्राफ लिया है किसका? पोटेंशियल एनर्जी का, और इधर क्या लिए हैं? रिएक्शन पाथवे। सुनना, अगर ग्रुप हटेगा अपोजिट साइड से तो ऐसा होगा कि ये हेलोजन इधर, हाइड्रोजन इधर, इसके बीच डबल बॉन्ड, सही है। और अगर यहां ऐसा होगा तो सुनना, हाइड्रोजन इधर, हेलोजन भी इधर, ये सिन है कि नहीं? दिख रहा है सिन? सिन दिख रहा है। अच्छा तुम गौर से करो, क्या इक्लिप्स जैसा है ये? इक्लिप्स जैसा है? हाँ ना। ये स्टैगर्ड जैसा है? हाँ ना। भैया इक्लिप्स में बताए थे सामने सामने आ जाता है, हाँ क्या ना? और स्टैगर्ड में किधर हो जाता है? ऑपोजिट। ये वाला किसके जैसा है? ये जो एंटी वाला है ये किसके जैसा है बताओ? स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होती है? क्यों स्टैगर्ड की ज्यादा होती है? एनर्जी कम। और ये जो सिन वाला है ये किसके जैसा है? तो इसकी एनर्जी बोलो ना, अरे एनर्जी ज्यादा। और इसी एनर्जी गैप को तुम क्या बोलते रे बाबा? एक्टिवेशन एनर्जी। ये एक्टिवेशन एनर्जी किसका रे बाबा? सिन का। ये किसका रे बाबा? तो अब तुम क्या लिख सकते बताओ, बोलो ना क्या लिख सकते? चूंकि, बोलो बोलो क्या लिख सकते? चूंकि सिंस एक्टिवेशन एनर्जी किसका ज्यादा होता? सिन का ज्यादा होता। किसके तुलना में बच्चा लोग? इसीलिए चांस किसका ज्यादा? बोलो ना, इसीलिए ईज ऑफ सिन ज्यादा होगा क्या? नहीं रे बाबा, किसका ज्यादा चांस? समझा कि नहीं समझा रे बाबा? बोलो। और अगर समझ में नहीं आया तो डायरेक्ट याद रखना, एलिमिनेशन जब भी होता है तो कौन सा होता है? एंटी ही होता है, सही है। अगर सिन और एंटी में एक को चुनना है तो कौन सा होगा? सही है ना। और अगर दोनों है तो भी एनटीए होगा, सिन नहीं होगा। अगर सिन और एंटी दोनों ऑप्शन है तो होगा कौन सा? एंटी ही होगा, सिन वाला नहीं होगा। लिखो यहां तक, क्योंकि सिन जहां जहां होता है बस एक दो जगह है जहां जहां होता है, और वो भी हम लोगों को नहीं पढ़ना है।
आइए, क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है। बताइए तो भाई जी, कन्ने से निकलेगा, किधर से निकलेगा कोई ग्रुप? ये वाला निकलेगा कि ये वाला? ये वाला निकलेगा क्या? ये वाला निकलेगा क्या? अब यहां पे दो बात है, या तो ये निकलेगा या हकीकत है कि ये वाला निकलता है। अब आपके दिमाग में फिर एक घंटा बजेगा, ऐसा का है, लगेगा ना कि अभी सर आप समझा रहे हैं कि एंटी वाला हट रहा है, तो यहाँ सिन वाला का हटा रहा है, ये वाला क्यों नहीं हटाया आपने? क्या इस जवाब का जानना, क्या इसका जवाब जानना चाहते हैं आप? क्या ये सिंगल बॉन्ड है? हाँ के ना? है सिंगल बॉन्ड, तो सिंगल बॉन्ड रोटेट हो जाता है, हाँ के ना? अरे कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म पढ़े हो ना मेरे भाई, तो सिंगल बॉन्ड रहता है कि रोटेट कर जाएगा? तो ये ऐसे ही रहेगा कि घूम के एंटी साइड पे जाएगा ही, और जैसे ही एंटी में गया भन से निकल जाएगा। तो आपको दिख रहा है सिन, लेकिन ये सिन से एंटी हो जाएगा। क्यों? किस वजह से? घूमने के वजह से। तो इसीलिए यही वाला हटेगा, ये वाला। और काहे यही वाला हटा? जवाब जवाब जवाब। जब ये वाला बचेगा, जब ये वाला बचेगा तो हाइड्रोजन कै को बचेगा? अरे इधर वाला अगर बच गया तो हाइड्रोजन कै को बचेगा? तो बेटा तीन हाइड्रोजन अल्फा एच करेगा ना, इधर डी डी बोलो ना, इधर डी डी, और अगर गलती से तुम डी हटाते हो तो इधर क्या बचता बताओ ना, डी एच। ओए ओए, इधर का क्यों, अब इधर का क्यों, अब इधर का, सॉरी, ऐसा। अगर ये वाला हाइड्रोजन हटेगा तो ऐसा प्रोडक्ट बनेगा, बोलो तो बोलो हाइपर कॉन्जुगेशन इसमें ज्यादा बेहतर कि इसमें ज्यादा बेहतर? किसमें ज्यादा बेहतर? इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन बेहतर, तो इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा, इसकी स्टेबिलिटी, तो इसके बनने का चांस, इसके बनने का चांस, इसीलिए बनता कौन? तो ये आपको जो सिन दिख रहा है, चूंकि यहां पे क्या हो सकता है, फ्री रोटेशन, इसीलिए आपको दिख रहा है सिन, लेकिन वो घूम के, और घूमता है बहुत जल्दी में घूमता है। ऐसा कहा जाता है कि एक सेकंड में दस लाख बार घूमता है। समझ में आया? जैसे करंट पढ़े हो ना, करंट, अरे करंट पढ़ा है ना तुमने, करंट, तो करंट में तुमने सुना होगा एक सेकंड में पांच सौ बार वो साइन से कॉस फेज में जाता है।
गलती हो गया, इधर ध्यान दीजिए, है ना, इधर ध्यान दीजिए, भारत माता की जय। देखिए इधर दूसरा एग्जाम्पल है, देखिएगा यहाँ सी एल है, यहाँ डी है, बताइएगा यहाँ दे दिए क्या, बताइए ना जी, अल्कोहलिक के ओएच, बताइए कौन वाला हटेगा, कौन वाला हटेगा? ये वाला हटेगा ना, ये वाला हटेगा क्या इस बार? कारण रोटेशन, तो इसीलिए ये वाला हटेगा ना, बोलो ना जी। अरे बकलोलवा, यहाँ हाइड्रोजन नजर नहीं आ रहा तुमको, यहाँ हम दिखाए, यहाँ नहीं दिखाए, क्या है? बचपन से वो कहानी सुनते आए होंगे कि एगो गुरुजी थे, कुछ चिड़िया पाले हुए थे, सबको सिखाए, देखो शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं। सुना होगा ना, बोलो ना जी। तो यहाँ भी आया, शिकारी आया है, क्वेश्चन क्वेश्चन लगाया है, दाना डाला है, और तुम लोग अब समझ में आया कि यही दिखाया गया, इधर दिखाया गया क्या, काहे नहीं दिखाया गया? सही है ना। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बिल्कुल चेस की तरह है। किसकी तरह? चेस की तरह, होता कुछ और है, दिखाया कुछ और जाता है ट्रैप करने के लिए। तो इसलिए यहाँ देखिए नहीं दिखाया गया है, तो क्या यहाँ पे हाइड्रोजन दो गो होगा? हाँ के ना, एक इसके सिन पे होगा, दूसरा इसके, तो जो एंटी वाला होगा वहां से हटेगा। समझा जी? ए, बोलो ना जी। तो ऐसा रहेगा, यहाँ वाला डी रहेगा, नहीं समझे? अगला एग्जाम्पल देखिए, एक बार फिर से, एक बार फिर से देखिए, कौन बोलिए ना जी। हाँ महाराज बोल बहन करते हैं, बोलिए ना। यहाँ सी एच थ्री, यहाँ एच, यहाँ सी एल, यहाँ एच, यहाँ एच, यहाँ डी। अब बताइए जी कौन वाला निकलेगा? हो महाराज बोलिए ना। Right left, right left, reason इसके एंटी पे, इसके एंटी पे, इधर है ये नहीं है, है यहीं पे, तो यहीं ना हटेगा, तो प्रोडक्ट ऐसा बनेगा। समझे ना समझे? बोलिए। आज वाला क्लास को पहले दो बार तीन बार रिवाइज कीजिएगा, और खाली आजे वाला नहीं, जो कल पढ़े वो वाला भी, और दोनों को रिवाइज करने के बाद सवाल बनाइएगा। कौन वाला सवाल? जो एलिमिनेशन में दिया गया है। लास्ट का पांच छह सवाल छोड़ के सब बनना चाहिए। उनचालीस को सवाल है उसमें, और अगर आप उतना सवाल कल बना के लाए तो कल हम आपको सौ को सवाल और देंगे, और अगर बना कर नहीं लाए तो मार के तो पहले गर्दा उड़ा देंगे। मजाक में नहीं लीजिएगा, कल सब सपा देंगे ना पकड़ के।
और अब इस नियम पे आते हैं। कौन से नियम पे? कौन से नियम पे? आज जो क्वेश्चन कराए हैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट है, है ना। और ये वैसे सवाल हैं जो सामान्यतः सभी बच्चों से गलती होती है, सही है ना। सभी बच्चों से क्या, ज़्यादातर टीचर से भी ये गलती होती है। इसलिए परेशान नहीं होना है और खुश भी नहीं होना कि यार हम तो ऐसा चीज़ सीख गए कि किसी को फंसा देंगे। किसी को फंसाने के लिए नहीं सीखते हम लोग। अगला है नियम, कौन सा रूल? जैसे मार्कोनिकॉफ रूल पढ़े थे किसमें? एडिशन में, वैसा ही एलिमिनेशन में। कौन सा रूल? सुनिएगा सेटजेफ रूल क्या कहता है, सुनिए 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 सुनिए, गौर से सुनिए सुनिए। आपके शहर में हर साल की भांति इस साल भी आ गया है सेटजेफ रूल। सुनिएगा बच्चों, बेटा इसके इधर से हाइड्रोजन हटे तो अलग प्रोडक्ट, इधर से हटे तो प्रोडक्ट। बोलना ए पंटर लोग, बोलने का, इसमें बोलने का पंटर लोग, इधर से हाइड्रोजन हटे इधर से हटे, दोनों प्रोडक्ट सेम होने का कि अलग अलग? इसका मतलब यहाँ पे कोई रूल, किसी रूल के इस्तेमाल करने का जरूरत नहीं रे बाबा, लेकिन यहाँ पे इस्तेमाल करना पड़ेगा रे बाबा। इधर क्या यूज किया? अल्कोहलिक। अब तुम्हारे मन में ऐसा भी आ सकता है कि बार बार केओएच क्यों लिखता है मास्टर? महज इत्तेफाक है मैंने केओएच लिखा है, एनएओएच भी लिख सकता था, के एन एस टू भी लिख सकता था, एन एन एस टू भी लिख सकता था। सही है रे पंटर लोग? देखेगा इधर, इधर भी अल्कोहलिक केओएच देने का, तो देखने का रे बच्चा लोग, इसके साथ जब ये हटेगा तो डबल बॉन्ड इधर बनने का, हाँ के ना, तो डबल बॉन्ड ऐसा होने का। लेकिन अगर इसके साथ ये हट गया तो डबल बॉन्ड इधर, इधर होने का। ये दोनों प्रोडक्ट सेम है क्या? अरे बोलो रे बाबा, सेम है क्या? तो सवाल उठता है कि ये बनेगा कि ये बनेगा। एक और बात, अरे सुनने का रे बाबा, ज्यादा मचमच नहीं करने का, नहीं तो इधर इच टपका डालेगा रे बाबा। इधर देखेगा रे बाबा, इधर कितने हाइड्रोजन थे, इधर कितने थे, दोनों साइड तीन थे ना, तो इसको तो बोल सकता ना कि ये कैसा रे बाबा, सिमेट्रिकल। लेकिन ये वाला कैसा रे बाबा, वो उधर अपन ये डिस्कस किए थे एडिशन में कि ये जो ओरिएंटेशन वाला कॉन्सेप्ट है किसमें लगता है, सिमेट्रिकल में कि अनसिमेट्रिकल में?
अरे एडिशन में बताया था रे बाबा, जो रूल है वो किसमें लगता है, सिमेट्रिकल वाले में कि अनसिमेट्रिकल वाले में? अनसिमेट्रिकल में लगता है रे बाबा, सिमेट्रिकल में रूल की जरूरत यहाँ पे कोई नहीं जानता है, कोई नियम किसी को नहीं पता इस वाले में। प्रोडक्ट उसका सेम ही होगा ना, लेकिन इसमें कोई नियम नहीं जानता तो उसका प्रोडक्ट अलग अलग। तो इसके स्टेबिलिटी कैसा रे बाबा? अल्फा एच छः, यहाँ अल्फा एच दो, इसकी स्टेबिलिटी, इसकी स्टेबिलिटी कौन बनना चाहेगा? यानी सेटजेफ रूल क्या कहता है रे बाबा? एलिमिनेशन होता है तो इस तरह से होता है कि प्रोडक्ट कैसा बने, मोर स्टेबल। कैसा बने प्रोडक्ट? More stable. और मोर स्टेबल प्रोडक्ट कौन होता? जिसमें अल्फा एच, सबसे पहले जिसमें रेजोनेंस हो, जिसमें अल्फा एच। अरे पीछे वाला दोनों कोची कर रहा है रे, क्या कर रहा है दोनों मुरी झुका के? हमरो बात सुन लो, हम इतना देर से भूख रहे हैं। हाँ तो ये वाला ज्यादा स्टेबल, ये वाला कैसा रे बाबा, और ये वाला कैसा रे बाबा, कौन बनेगा रे बाबा? तो गौर से देखो, इधर हाइड्रोजन कितना था, इधर कितना था, हाइड्रोजन किधर से हटा रे बाबा? जिधर कम है कि जिधर ज्यादा है रे बाबा? जिधर कम है उधर से हटा कि जिधर ज्यादा है उधर से हटा? बोलो बोलो। कम वाला हटता, ज्यादा तरफ से नहीं हटता। वहां पे क्या था एडिशन में, हाइड्रोजन वहीं आके जुड़ता जहां हाइड्रोजन ज्यादा हो, यहां हट रहा है हाइड्रोजन वहीं से जहां हाइड्रोजन कम हो। समझा कि ना समझा? लेकिन तुमको हाइड्रोजन मैंने काउंट करना सिखाया था क्या? मार्कोनिकॉफ में क्या बोले थे? मार्कोनिकॉफ में बोले थे कि इलेक्ट्रोफाइल इस तरह से जाता है कि more stable more stable carbocation बने, मोर स्टेबल इंटरमीडिएट बने। यहां भी क्या बोलेंगे? एलिमिनेशन इस तरह से होता है कि मोर स्टेबल प्रोडक्ट बने, हाइड्रोजन काउंट नहीं करने का। हाइड्रोजन काउंट करोगे तो फंस जाओगे, स्टेबिलिटी में नहीं फंसोगे। सही है? लिखना, अरे लिखना, ए क्या सोच रहा है पंटर, लिखना इधर। अपन बोल रहा है तेरे खोपड़ी में नहीं घुस रहा है क्या भाई? भेजा नहीं खराब करने का। क्या हो गया रे बाबा? अरे अपन के दिमाग का कभी कभी कोई वायर सट जाता है रे बाबा, तो जिधर का वायर सट गया उधर का भाषा निकलता है रे बाबा। सोचने का नहीं ज्यादा, मेरे बारे में सोचने का नहीं रहे, मैं दिमाग में नहीं, मैं दिल में आता रे बाबा। तुम लोग मत सोचो, लिखो चुपचाप। हाँ लिखो, अच्छा से लिखो।
According to Saytzeff rule, according to, according to का मतलब के अनुसार, अकॉर्डिंग टू सेटजेफ रूल। कौन सा रूल? सेटजेफ, या इसी का दूसरा नाम है जेडजेफ। मेरी फेवरेट फिल्म के हीरो का नाम यही था, Zaitsev. According to Saytzeff's rule, during beta elimination, during beta elimination, groups are removed from, groups are removed from that side, that adjacent position, that adjacent position which produces, which produces more stable product, more stable, यानी having more alpha H product. या हाइड्रोजन, या हाइड्रोजन उधर से हटता है जिधर हाइड्रोजन की संख्या कम हो। अरे अरे कौन सेट्टी मार रहा रे? और अरे गरीब और अरे तेजू, अरे तेजुआ, कल जो हम तेजू का रोल देखे हैं ना शाम में, बाहुबली वाला याद दिला दिया यार। बाहुबली में नहीं, कटप्पा को मारने के बाद जैसे ऐसे वैसे ज्यादा, सॉरी बाहुबली को मारने के बाद कटप्पा नहीं ऐसे जाता है, तलवार ऐसे घसीटते हुए। कल तेजू वैसे ही शाम में आया पढ़ के, अपना बैग वैसे ही एंट्री किया मेन गेट पे, बैग ऐसे घसीटते हुए।
और उसका, उसका बड़ा वाला भाई आया, उसको रोका, बोला खबरदार, <laughs> जिसने मेरे बैग को हाथ लगाया, समझो बाह-, बाजीराव की तलवार को हाथ लगाया। और उसे घसीटते हुए वो इतनी को तो है ही है, वो इतनी को है ही है, आप बिजली जैसे एकदम करंट है उसमें। करोगे ड्रामा, तोरा हिंदी पते नहीं चल रहा है, ले देख, ऊ ध ले धर उधर, सही है ना? ये, ये हटता हटता उधर से हटता है। अरे जिधर जिधर, अरे जिधर है भाई, करोगे तुम लोग ड्रामा। एक तो हिंदी लिखे हुए सालों साल बीत जाते हैं, हाँ एक तो सालों साल बीत जाता है। ऐसा नहीं कि मेरा हैंड राइटिंग खराब रे बाबा, हैंड राइटिंग मेरा अच्छा रे बाबा, बहुत दिन हो गया लिखे हुए। तुम लोग को मजाक लग रहा। देखो मेरा हिंदी हैंड राइटिंग देखो, ओ हाँ देखो देखो क, देखो देखो च, सही है, देखो प, समझा रहे, ब बकलोल, देखा, न द एकार दे श सी, समझा क्या? ये सेटजेफ रूल क्या कहता है? सेटजेफ रूल क्या कहता है? एलिमिनेशन। जब बीटा एलिमिनेशन होएगा तो ग्रुप उधर से हटेगा, फ्रॉम दैट एडजेसेंट पोजीशन, उस बगल वाले पोजीशन से, विच रिम-, विच प्रोड्यूसेस मोर स्टेबल के बाजू में क्या लिखा? हैविंग मोर अल्फा है। जैसे इसमें देखने का रे बाबा, ये तो तय है कि इधर जैसे ही हमने क्यू एच यूज किया तो क्या हटेगा, तो इसके यानी ये फिक्स है, इसके साथ एच हटेगा, तो इसके उस बगल वाले पोजीशन से हटेगा एच, जो देखना रे दैट एडजेसेंट पोजीशन, उस एडजेसेंट पोजीशन से जो बनाए, क्या बनाए, समझे कि ना समझे? समझे क्या? एक दो एग्जाम्पल दे देते हैं आपको घर से बना के लाने को।
देखो तो हैंडराइटिंग खराब है तो जल्दी जल्दी में लिखता है आदमी थोड़ा, नहीं तुमको लगता होगा रॉ नहीं लिखने आ रहा, देखो र, देखो ख, देख रहे रे बाबा, देखो ग, लिखने को आता रे बाबा। हर बालक ला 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 फिलहाल तो इतना ही सही है ना, फिलहाल तो इतना ही। इस वाले सवाल में क्या है चुनौती आपके सामने? यहाँ सवाल उठता है अगर एच एक्स हटाएँगे तो किसको हटाएँगे, एच बी आर या एच सी एल? चुनौती समझ में आ रही है हाँ के ना? क्या ये हटेगा इधर से, क्या ये हटेगा इधर से, क्या ये हटेगा इधर से, क्या ये हटेगा इधर से? अगर ऐसा आप बना दें तो हम भी खुश हो जाएँ ये सोच के कि बोलो बोलो एक ही मोल रखत हैं अभी।
उनचालीस सवाल आपके असाइनमेंट में हैं, आठ सवाल ये, सैंतालीस सवाल, लगभग दस साल बाद मैंने बताए होंगे संतावन सवाल। इतने अगर बन जाए तो बल्ले बल्ले है।